भारत की राजधानी दिल्ली में स्थित कुतो मिनार एशिया की सबसे उची मिनार है ये मुगल काली इन्वास तुकला का एक अदबुद नमूना है जो की भारत की सबसे भव्वे और मशूर एतहासिक इमारतों और मुख्या प्रटन स्थलोस में भी देखा गया है इसके आकर्षन की वजह से इसे युनिसेक्सों की विश धरोहरों की लिस्ट में भी शामिल किया गया है आज हम आपको बारवी और तेरवी सदी के पीच में बनी भारत की इस भव्वे मिनार के बारे में बताएंगे तो आईए जानते हैं कुटुम मिनार के वारे में भारत की सबसे उची मिनार कुटुम मिनार डिली के महरोली इलाके में छटरपूर मंदिर के पास थे तै ये विश्व की दूसरी सबसे उची मिनार है इसका नर्मान बारवी और तेरवी शतापती के पीच में कई अलग लग शास को दुआरा करवाया गया उन्होंने कुत्व मिनार की नीव रख सिर्फ इसका बेसमेंट और पहली मंजिल बनवाई थी कुतुब दिन एवग के शासनकाल में इस भवे इमारत का निर्मान कार्य पूरा नहीं हो सका था जिसके बाद कुतुब मिनार की इमारत का निर्मान दिल्ली के सिल्टान और कुतुब उद्दिन एवग के उतरादिकारी और पोते इलतुमिश ने करवाया था इन्होंने इस एतिहासिक इमारत मिनार की तीन और मंजिले बनवाई थी। जबकि साल 1378 एसवी में एशिया की इस सबसे उची मिनार की पांचवी और अंतिम मंजिल का निर्मार फिरोश शाह तुगलक के दुवारा करवाया गया था। वही 1508 एसवी में आई भ्यंकर भुकम की वज़ा से कुतुब मिनार की इमारत काफी शति ग्रस्थ हो गई थी। जिसके बाद लोदी वंश के दूसरे शासक सिकंदर लोदी के दुवारा इस मिनार की सुध लागी गई और इसकी मरमत करवाई गई। इस भवे मिनार के निर्माड में लाल बलुआ पत्थर और मार्बल का इस्तिमाल किया गया है जिसमें अंदर गोल करीब 389 सीड़ियां हैं इसके साथ ही आपको बता दें की कुतुब मिनार की अदबु दिमारत जाम की मिनार से प्रेरित होकर बनाई गई थी। करीब 70 मीटर उची भारत की सबसे उची और भवे मिनार के नाम को लेकर इताहसकारों के अलग लग मत हैं कुछ इताहसकारों का मानना है कि इस भवे मिनार का नाम गुलाम वंश के शासक और दिली सलतनत के पहले मुसलिम शासक कुतुब उद्दिन एबक के नाम पर रखा ग जब की कुछ इताजकार के मुताबिक मुगलकाल में बनी इस भवेमारत का नाम मशूर मुस्लिम सोफी संख्वाजा गुतुब दीन भखितियार काफी के नाम पर रखा गया था भारत की ये उची इमारतों में इससे एक भी मानी जाती है ऐसी ही अजबुत खबरों से रहने के लिए देखते रहें नेक्स नाई न्यूज और मैं हूँ आपके साथ साधिका कौर